हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसी के साथ साथ आज के दिन का पहला इंपॉर्टेंट वीडियो जरूर इस वीडियो को देख लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं बहुत सारे मल्टीपल स्टॉक्स एंड उनसे जुड़े इंपॉर्टेंट खबरें एंड कुछ अपडेट्स भी हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे केमिकल इंडस्ट्री का दिग्गज स्टॉक SRF लिमिटेड, ये तो हम लोगों के लिए कितना बड़ा मल्टीबैगर साबित हुआ है आप सब लोगों को पता ही है। अगर आप चाहो तो मेरे पुराने वीडियोस को देख सकते हो जहाँ पे ये 2700 पे हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रहा था। एंड 2700 के बाद आपको पता ही है ये 10 से बारह हज़ार तक चला गया था company. Then thanks to the company and their management कि उन्होंने बोनस प्लेट जैसे कॉर्पोरेट एक्शन लेके आए एंड इसलिए आज ये स्टॉक वापस आपको 2500 के रेंज में देखने को यहाँ पे मिल रहा है, वरना ये आज के ज़माने में ये स्टॉक आपको वही 10,000 के ऊपर ही देखने को यहाँ पे मिल सकता था। ठीक है, सो आज के दिन आप सभी लोगों को पता है कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट ड्यूरिंग द मार्केट ही यहाँ पे आ चुके थे एंड नंबर कैसे रहे, ओके ओके है, कोई इतने खराब नंबर्स नहीं है, ठीक है, फाइन है, चल जाता है। खास करके ये कंपनी बहुत शानदार है, मतलब अगर आप एक साल का परफॉर्मेंस देखोगे 21% ठीक है, पाँच साल का डेटा देखोगे तो बहुत ही कमाल के रिटर्न्स देखने को मिलेंगे, छह सौ, छह सौ, सवा छह सौ परसेंट के रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। एंड इतने टॉप लेवल पे भी जो कंपनी ने नंबर्स दिखाए हैं वो ओके ओके टाइप के नंबर है, राइट। तो यहाँ पे कोई बुरी नहीं है ये कंपनी, बहुत ही बढ़िया कंपनी, 76,000 करोड़ का मार्केट कैप अभी इसका हो चुका है एंड भविष्य में 1 लाख करोड़ तक का भी मार्केट कैप यहाँ पे जरूर जाएगा, बट उसके पहले मल्टीपल टाइम करेक्शन होंगे, फिर कमजोर रिटेल इन्वेस्टर भाग जाएंगे एंड उसके बाद वापस तेजी होगी एंड कंपनी अच्छा करेगी। तो ओवरऑल कंपनी का बिजनेस तो बहुत ही कमाल का है। सो कंपनी के नंबर भी ठीक ठाक यहाँ पे रहे, ना कि बहुत ही खराब, ना कि बहुत ही super duper hit, okay okay type के नंबर्स कंपनी ने यहाँ पे प्रेजेंट किए हैं। कल के दिन हम लोगों ने देखा था MTAR टेक्नोलॉजीज, इसके नंबर्स यहाँ पे हम लोगों ने देखे थे एंड पर्सनली मुझे इसके नंबर बहुत अच्छे लगे थे। ओवरऑल बाजार का रिएक्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे डेढ़ परसेंट यहाँ पे गिरावट है, मतलब हम लोग कह सकते हैं ओके ओके टाइप का मिक्स रिएक्शन ही देखने को मिला है, बट अल्टीमेटली जो रुझान है वो थोड़ा सा हम लोग को डाउन ट्रेंड में ही देखने को यहाँ पे मिला है। सो लोग और ज़्यादा बेटर नंबर इससे एक्सपेक्ट यहाँ पे कर रहे थे, बट मुझे इससे कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। ये शॉर्ट टर्म वाले यहाँ पे रहते हैं, लॉन्ग टर्म के हिसाब से MTAR के जो नंबर्स मुझे देखने को मिले हैं वो बहुत ही कमाल के देखने को यहाँ पे मिले हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो FCL Fineotex Chemical Limited, yes ये शॉर्ट टर्म में हम लोगों को बहुत ही कमाल के रिटर्न्स इस कंपनी ने कमा के यहाँ पे दिए हैं। एंड, uh, कल के दिन की अगर हम लोग बात करें, आप सभी लोगों को पता है FCL के यहाँ पे हम लोग को क्वार्टर टू के नंबर्स देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो ये कंपनी आपको पता है ये, अ, बहुत ही छोटे टाइप की कंपनी है, micro cap small cap type की कंपनी है।
एंड इसमें जो भी नंबर्स आएगा उसके प्रति जो रिएक्शन रहेगा वो बहुत ही एक्सट्रीम रह सकता है। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आप इसका एक साल का चार्ट पैटर्न भी देखोगे या फिर पाँच साल का भी चार्ट पैटर्न देखोगे तो ये देखिए बिल्कुल टॉप लेवल पे देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। हाँ, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग जरूर है टॉप लेवल से, बट अभी भी बिल्कुल टॉप लेवल पे ही है वैसे भी देखा गया तो टोटली। सो यहाँ पे क्वार्टर टू के रिजल्ट बहुत मायने करते ऐसे कंपनीज के लिए। थोड़ा सा भी अगर नंबर इधर उधर हुआ तो माइट भी बहुत बड़ी गिरावट भी संभव, मतलब उसकी संभावना यहाँ पे हो सकती है। कंपनी खराब नहीं है, कंपनी बहुत अच्छी है, बट हाँ कंपनी का साइज़ छोटा है एंड जब कंपनी का साइज़ छोटा रहता है तो इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो इसलिए मैंने आप लोगों को बीच में वीडियो बनाकर भी बताया था कि अगर आपको अच्छे रिटर्न्स मिल रहे हैं आप चाहो तो प्रॉफिट बुक कर सकते हो, आपकी मर्जी है, राइट, क्योंकि इन कंपनीज में सर्किट्स लगते हैं। तो देख लेते हैं अभी कल के दिन यहाँ पे इन कंपनीज का परफॉर्मेंस कैसे निकल कर यहाँ पे आता है। देन बात करेंगे दोस्तों yes H D F C limited. So H D F C limited की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, बहुत ही शानदार एंड धाकड़ नंबर्स इस कंपनी ने यहाँ पे दिखाए हैं। बहुत टाइम के बाद हम लोग को इस प्रकार के कमाल के नंबर्स देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो ये कंपनी जैसे मैंने आप लोगों को बताया, ये बड़े लोगों की कंपनी है। बड़े लोग मतलब यहाँ पे देखा गया तो बड़ी पूंजी इसमें रखी जाती है। अगर आप मुझे 10-20 करोड़ ला के दोगे ना तो हाँ मैं इस कंपनी में रखना पसंद करूँगा। ये इतनी बड़ी यहाँ पे कंपनी है। हाँ अगर आप ये मुझे 10-20 करोड़ यहाँ पे बोलोगे कि FCL में लगाओ, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ये छोटी कंपनी है। यहाँ पे रिस्क है कि मेरा पैसा पूरा आराम से 10 करोड़ 1 करोड़ भी हो सकता है, इतना नीचे आ सकता है वो। पर यहाँ पे HDFC की बात करें, सेफ है यहाँ पे। एंड अगर यहाँ पे 5-5 साल में अगर पैसा अगर मल्टीपल डबल भी हो गया तो भी बहुत है। हालांकि देखा गया तो 5 साल में इतना कुछ खास नहीं परफॉर्मेंस, 45% के रिटर्न है, बट ओवरऑल जो कंपनी का जो परफॉर्मेंस यहाँ पे रहता है वो हम लोग को ऐसे ही देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो यहाँ पे बड़े इन्वेस्टर बड़ी पूंजी यहाँ पे लगा के बैठ जाते हैं एंड अच्छा खासा यहाँ पे आराम से उनको पैसा यहाँ पे मिल जाता है। हाँ, जिनके पास बहुत ही छोटी पूंजी है उनके लिए ये स्टॉक इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं रहेगा, उन्होंने थोड़ा सा मिड कैप स्मॉल कैप की ओर जाना चाहिए, बट वो उतना ही रिस्की भी यहाँ पे रहता है। बट कंपनी कमाल की है, हम बोल सकते हैं बहुत टाइम के बाद यहाँ पे हम लोग को इनके नंबर जिंदा होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो यहाँ पे ज़रूर आप चाहो तो इस कंपनी को फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। डन बात करेंगे दोस्तों तो अदानी को आज के दिन डबल झटका लगते हुए देखने को मिल रहा है, मतलब Adani gas and Adani Wilmar, इसके नंबर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले हैं। बात करेंगे Adani GAS के नंबर बिल्कुल भी इंप्रेसिव नहीं है, फिर भी यहाँ पे आप देख सकते हो, मतलब ड्यूरिंग द मार्केट आए थे फिर भी कोई ज़्यादा रिएक्शन यहाँ पे नहीं है। अदानी का पूरा जो कारोबार है वो भविष्य के ऊपर ही चल रहा है कि भविष्य में इनको मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे, फिर मैक्सिमम रेवेन्यू इन्हीं को मिलेगा, फिर प्रॉफिट भी अच्छा होगा एंड ईपीएस अच्छा होकर पीई भी नीचे आएगा। तो ये लॉजिक के चलते अदानी के स्टॉक्स में हम लोग को एक तरफा रैली देखने को यहाँ पे मिली है। सो ये कोई एक दिन का खेल नहीं है, बट आने वाले समय में ये थियरी के ऊपर अगर आप भरोसा करते हो तो यहाँ पे अदानी के शेयर्स आप अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। सिमिलर वे अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो Adani Wilmar, yes Adani Wilmar की बात करें दोस्तों तो बहुत ही पुअर नंबर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं एंड ये कोई सरप्राइजिंग वाली बात नहीं है। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी 3 से 4 वीडियोस बनाए थे। रीज़न बहुत सिंपल है। क्या रीज़न था आप सभी लोगों को पता है, बाहर से जो एडिबल ऑयल आता था उसके ऊपर जो ड्यूटीज़ टैक्सेस लगते थे वो सरकार ने हटा दिए थे, हटा दिए थे या फिर कम कर दिए थे। तो इसके चलते क्या हो गया, इंडिया में यहाँ पे जो इंपोर्टेड ऑयल है वो ज़्यादा आने लग गया एंड यहाँ पे अगर देखा गया तो कंपटीशन बढ़ जाएगा। तो अल्टीमेटली जो adani wilmar है यहाँ पे और भी जो वेजिटेबल ऑयल से रिलेटेड बिजनेस करते हैं, एडिबल ऑयल से रिलेटेड बिजनेस करते हैं, उनको भी अपना दाम नीचे लाना पड़ा। महंगाई को कंट्रोल करने के लिए सरकार ने फैसला लिया था कि एडिबल ऑयल आप बाहर से इंपोर्ट कर सकते हो एंड उसके ऊपर टैक्स भी यहाँ पे नहीं लगेगा। सो जो डोमेस्टिक लेवल की कंपनीज थी उनकी बैंड बच गई, उनको भी यहाँ पे क्या करना पड़ा, अपना दाम कम करना पड़ा कॉम्पिटिशन में यहाँ पे बने रहने के लिए। बट खर्चे तो उतने ही ज़्यादा हुए थे, इसलिए आप जाके देख सकते हैं कंपनी के प्रॉफिट बहुत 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 कम हो चुके हैं एंड मार्जिन भी बहुत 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 कम यहाँ पे हो चुके हैं। सो adani wilmar की अगर हम लोग बात करें, नंबर्स भी ड्यूरिंग द मार्केट ही आए थे, आप देख सकते हैं अच्छी खासी गिरावट हम लोग को देखने का पे मिली थी। सो नंबर देखने के बाद मैं इतना ही कह सकता हूँ दोस्तों, इवन दो अगर आपके पास ये कंपनी है आप चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो। इसके पीछे का एक ही रीज़न है, अदानी। ये नाम बहुत ही पावरफुल है। ये यहाँ पे आपको एक तरफा रैली देकर कभी भी यहाँ पे अच्छा खासा आपका लॉस रिकवर करके प्रॉफिट भी यहाँ पे दे सकता है। एंड ओवरऑल बिजनेस भी इनका इतना कुछ बुरा नहीं है। एंड जो भी खबर हम लोग को देखने को मिली थी टैक्सेस से रिलेटेड, ड्यूटी से रिलेटेड, वो एक्सटर्नल न्यूज़ थी। तो इससे रिलेटेड जो भी बिजनेस करने वाली कंपनीज है उनको भी सेम सिचुएशन के साथ डील यहाँ पे करना है। बट ओवरऑल नंबर्स में कोई भी दम नहीं था। देन दोस्तों बात करेंगे R V N L. Yes, R V N L again हम लोग को यहाँ पे स्टॉक भागते हुए देखने को मिला एंड आज आप देख सकते हो 42% वापस इसका पुराना लेवल पे वो आ चुका है। अगर मैं एक साल का डेटा ओपन कर दूँ तो आप देख सकते हैं एक साल में 17% के रिटर्न है। बट जैसे आप लोगों को पता है जब ये स्टॉक नीचे आ गया अगेन रिटर्न स्टर चले गए, फिर अभी वापस ऊपर आ गया तो वापस अभी खरीदने की बात कर रहे हैं। तो इसलिए कहता हूँ दोस्तों आपको बिजनेस की समझ होनी चाहिए ताकि वो स्टॉक जब नीचे आए तब उस, उसको आप क्या कर सके, एवरेज कर सके। अगर सिर्फ यहाँ पे ये स्टॉक कल 50 का हो गया इसलिए खरीद लोगे एंड वही 50 का स्टॉक वापस 40 के आ गया, अगर आप इसको सेल कर दोगे तो ऐसा तो मार्केट में मतलब टिकना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि Stock Market में प्लस माइनस वाली चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। सो एक मिड कैप क्वालिटी की कंपनी है, तीस चालीस रुपये में एक डिसेंट स्टॉक आप लोगों को यहाँ पे मिल रहा है। ये मैं ऑलरेडी आप लोगों को उन्नीस रुपये से आप लोगों को ऑलरेडी बता के रखा हुआ है, आप चाहो तो वीडियोस को भी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं या फिर यूट्यूब के ऊपर भी सर्च कर लेना, उन्नीस रुपये का शेयर करके एंड SMKC लिख देना चैनल का नाम, आप लोगों को वीडियोस ईजिली मिल जाएंगे। एक नहीं चार पांच वीडियोस मिल जाएंगे। सो ठीक है, पेशेंस होना चाहिए, बिना पेशेंस के तो पैसा यहाँ पे किसी को मिलता नहीं है। देन बात करेंगे आज के दिन रिएक्शन का इंतजार कर रहे थे, relaxo फुटवेयर आज के दिन गिरावट होना बच्चे बच्चे को यहाँ पे पता था, नंबर्स में क्वार्टरली एंड ईयरली गिरावट ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। सो बाजार का रिएक्शन साफ साफ नजर आ रहा है, साढ़े चार सवा चार परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को यहाँ पे मिली है। देन एक और कंपनी के रिएक्शन देखना बाकी था एंड वो था Orient Green पावर। सो इसके भी नंबर्स हम लोगों ने देखे थे एंड नंबर वाकई में हम लोग को ओके ओके अच्छे टाइप के ही देखने को मिले थे, तो हम लोग जरूर कह सकते हैं इसके चलते छः परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। इनफैक्ट ये तेज़ी और भी कमाल की थी बट बाद में प्रॉफिट बुकिंग हो गई एंड थोड़ा बहुत हम लोग को नीचे आते हुए देखने को मिला। ये कोई लर्निंग, अ, मतलब अर्निंग वाला स्टॉक ही नहीं है, हम लोगों के लिए ये केवल लर्निंग वाला स्टॉक है। तो ये पॉइंट को आप लोगों ने ज़रूर मतलब दिमाग में यहाँ पे फिट करके रखना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे yes bank, yes bank की भी बात करें आज के दिन चार परसेंट यहाँ पे भागा है, ठीक है। तेज़ी देखकर उत्तेजित यहाँ पे होना नहीं है, जब तक ये रिकंस्ट्रक्शन सारी चीज़ें कंप्लीट नहीं होती है तब तक यहाँ पे बड़ा पैसा लगाना बहुत ही मतलब सुसाइडल भी साबित यहाँ पे हो सकता है, राइट। अगर आपको बड़ा पैसा लगाना है तो कंपनी का रिकंस्ट्रक्शन यहाँ पे जो चल रहा है वो कंप्लीट यहाँ पे एक बार हो जाने दो, उसके बाद हम लोग इसके नंबर्स देखेंगे कि कितना एक्चुअल में इंप्रूवमेंट है एंड then accordingly हम लोग इजीली डिसीजन ले लेंगे। कोई फर्क नहीं पड़ता है दस रुपये या बीस रुपये अगर आप महंगा खरीदते हो तो, बट जल्दबाजी के चलते अगर आप गलत स्टॉक खरीद लेते हो तो दिक्कतें हो सकती है। Then D C X I P O की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, मतलब जो अप्लाई करने का टाइम था वो तो खत्म यहाँ पे हो चुका है एंड इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो अभी भी चालीस परसेंट देखने को मिल रहा है, अच्छी बात है, मेंटेन है। बट यहाँ पे ग्रे मार्केट प्रीमियम में बड़ी गिरावट देखने को हम लोग को लगातार देखने को मिल रही है, वो है बीकाजी का IPO. यस, बीकाजी का IPO की अगर हम लोग बात करें, पहले थर्टी परसेंट के आसपास GMP देखने को मिलता था, बाद में वो छब्बीस परसेंट के आसपास आया था एंड यही अभी GMP लगभग पच्चीस परसेंट एंड उसके नीचे भी जाते हुए देखने को मिला है। सो बीकाजी का IPO की अगर हम लोग बात करें, निवेश करने से पहले जरूर प्रॉपरली सोच लेना, GMP में लगातार कंसिस्टेंटली गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो आशा करता हूँ जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें थी सारी यहाँ पे कवर कर ली। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे साइड से प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।